वेलकम टू अन्जूस के चुप आज हम बनाने जा रहे हैं आलू भिंदी की सचसे इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आधा किलो भिंदी जिसे हमने बड़े पीसिस में काट लिया हैं लगभख एक इंच साथी हमने दो आलू लिये हैं और उसे भी हमने क्यूटस में काट लिया है भिंदी के साइस के हिसाब से लगभख एक इंच फिर हमने दो बड़े पियास लिये हैं जिसको हमने चार में करके उसकी लीट्स निकाल लिये हैं कुछ इस तरह वो लगेगे साथी हमने हल्दी पाउडर, धन्या पाउडर, लालमिज, गरमसाला, नमक आमचूर, एजवाइन और लस्ण तो चलिए बनाते हैं आलू इंटी की सबसे तेल गरम होते ही इसमें हम लस्ण डालेंगे फिर एजवाइन एजवाइन होते ही हम इसमें आलू डालेंगे आलू को हमें पहले पकाना है लगभग 50-60% हमें पकाना है जैसे ही हमारे आलू 50-60% हो जाएं फिर हम यहाँ पे भिंडी डाल देंगे भिंडी को हम थोड़ा टास कर लेंगे और उसी के साथ हम मसाले डालेंगे तो हमने डाला हल्दी, धनिया पाउडर धनिया पाउडर यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा लगेगा धनिया पाउडर से बहुत अच्छा फ्लेवर भी आठा है फिर हम डालेंगे लाल मिर्च तीखा आप अपने टेस्ट के साब से बनाएं और इसे अच्छे से हम मिलाके पका लेंगे मसाले मिक्स करने के बाद हम भिंडी को कम से कम पाउच मिनट पकाएंगे अब इस वक्त यहां पर भिंडी हमारी काफी सॉफ्ट हो गई है और हम यहां पर आलू चेक कर लेंगे कि हमारे आलू हो गएं यहां पर अल्मॉस्ट हमारे 100% आलू भी पक गए है इस वक्त हम लोग यहां पर प्यास डालेंगे प्यास हम लास में डालेंगे बिकास को पकने में इतना टाइम नहीं लगता और हम प्यास थोड़ी सी कच्छी ही रहना है देना चाते है वो जो हलकी सी मिठास वाला जो फ्लेवर रहता है वो बहुत अच्छा लगता है आप लीज ऐसे ट्राइ करें अब हम थोड़ी देर कम से कम पांच मिनट और प्यास के साथ इसे पकाएंगे साथ में नमक डाल देंगे प्यास हमारी सॉफ्ट हो जाए और इसी वज़े से हमने नमक पहले नहीं डाला था अब लास में हम लोग यहां पे आमचू डाल देंगे आमचू से एक हलका सा खटास आ सकता है इसको अल्टरनेटिव है अगर आपके पास आमचू नहीं है तो आप अनार्दाना भी डाल सकते हैं उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अब इसे मिक्स करके हम कम से कम दो से तीन मिनट इसे पकने देंगे आप देख सकते हैं हमारी भींडी आलमोस्त तयार है देखने में बहुत अच्छी लग रही है तो इसे प्लीज बनाएं तो हमारी भींडी सर्फ करने के लिए तयार हैं आप इसे प्लीज खाएं बनाएं and बच्चों को खिलाएं देखें उन्हें बहुत अच्छा लगेगा इस तरह आप अगर भिंडी बनाएंगे so please do like, share and subscribe the channel and please do let us know how did you like it